Hello everyone, welcome to this channel zoologynotes. आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी टॉर्शन इन गैस्ट्रोपोड। ये गैस्ट्रोपोड में टॉर्शन कैसे होता है। सबसे पहले मैं बता दूं गैस्ट्रोपोड क्या होता है। तो गैस्ट्रोपोड एक तरह का बहुत ही स्मूथ बॉडी और बहुत ही कड़ा आवरण वाला एक ऑर्गेनिज्म होता है जो कि एम्फीबियन एनिमल होता है। मीन्स ये लैंड में भी रहता है और वाटर में भी रहता है। और इसका एक बॉडी में एक तरह का प्रोसेस देखने को मिलता है, मतलब इसका बॉडी जो होता है वो मरोड़ता है खुद को, एक होता है ना एक तरह का नया लुक देता है, जिसको मतलब मरोड़ के कुछ तरह एक लुक देता है, जिसको टॉर्शन का प्रोसेस बोल सकते हैं। या फिर गैस्ट्रोपोड में टॉर्शन कैसा होता है, मतलब उसको बॉडी को मोड़ने के प्रोसेस को टॉर्शन कहता है। तो ये टॉपिक जो है बेसिकली आपको लॉन्ग में पूछा जाता है। तो क्या होता है gastropod, torsion in gastropod. First introduction. Early in the development of the gastropod, one of the most important changes to the mollusc body morphology take place, that is known as torsion. क्या होता है कि जब गैस्ट्रोपोड में जब डेवलपमेंट शुरू होता है, गैस्ट्रोपोड का जब विकास होता है, तो सबसे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चेंजेस देखने को मिलता है उनके बॉडी में। तो उस बॉडी में जो चेंजेस देखने को मिलता है ना, उसको टॉर्शन कहा जाता है। Torsion is a process by which the mantle, mantle cavity and the visceral mass are rotated 180 degree in a counterclockwise direction. Torsion एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें क्या होता है, उसका बॉडी का जो तीन पार्ट होता है, मेंटल, मेंटल कैविटी और विस्केरल मास जो होता है वो 180 डिग्री में काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में वो घूम जाता है। The mantle cavity and the anus are positioned anteriorly above the skull as a result of this rotation. क्या होता है कि टॉर्शन का एक, टॉर्शन का एक ऐसा प्रोसेस जिसके द्वारा क्या होता है, मेंटल, मेंटल कैविटी और विसरल मास 180 डिग्री में घुमाया जाता है। इसमें क्या होता है, इस घुमाव के चलते मेंटल कैविटी और जो स्कल जो होता है एक ऊपर की तरफ क्या होता है, स्थित होता है, और इसकी वजह से क्या होता है ना कि इसका डाइजेस्टिव सिस्टम जो होता है वो यू आकार में मुड़ जाता है। उसके बाद जानते हैं मैकेनिज्म ऑफ टॉर्शन, टॉर्शन कैसे काम करता है। Torsion is initiated at the rear of the head foot complex. Torsion का जो प्रोसेस जो होता है वो स्टार्ट होता है हेड और फुट के पीछे से, मतलब हेड और फुट के पीछे कॉम्प्लेक्स से वो स्टार्ट होता है टॉर्शन का, मतलब बॉडी का मोड़ना अगर स्टार्ट होता है, मुड़ना, तो हेड और फुट से वो स्टार्ट होता है। The duration of a complete torsion is usually very short. Torsion का प्रोसेस जो होता है कंप्लीट होने में बहुत ही कम टाइम लगता है, but it could also take a few hours और डेज, लेकिन इसमें कभी कभार घंटे भी लग जाते हैं और कुछ दिन भी लग जाते हैं। After rigorous research Thomson 1958 identify five possible way in which torsion occur. बहुत ही कड़ा मेहनत करने के बाद थॉम्सन जो है, एक साइंटिस्ट है थॉम्सन, नाइनटीन उन्नीस सौ अंठावन में इन्होंने पांच पॉसिबल वे बताया कि इसमें टॉर्शन का मतलब टॉर्शन देखने को मिलता है या फिर इसमें टॉर्शन का प्रक्रिया देख सकते हैं। तो वो क्या क्या था, तो फर्स्ट कंप्लीट और 180 degree rotation achieved by a muscle contraction alone is only is known as only for Acmaea. क्या होता है, एक तरह का 180 डिग्री रोटेट करके मसल मतलब मसल कॉन्ट्रैक्शन जो होता है एक तरह के एक ही ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलता है, वो है एक्मिया में। इसका फिगर मैं दिखा देता हूँ, आप यहाँ पे भी बना सकते हैं और सबसे लास्ट में भी बना सकते हैं।
आप इस फिगर को यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं या लास्ट मैं तो बताऊंगी लास्ट में सब फिगर को ड्रॉ कर दीजिएगा, मैं दिखा दूंगी वो लास्ट में और कम्युनिटी में भी दे दूंगी। उसके बाद सेकेंड कंडीशन क्या होता है, तो 180 degree rotation achieve in sorry 180 degree rotation achieved in two stages. First 90 degree movement by contraction of larval retractor muscles and the later a slower 90 degree rotation by differential growth. It is seen in Haliotis and Patella. ये जो 180 डिग्री रोटेशन जो होता है वो दो स्टेज में देखने को मिलता है। फर्स्ट 90 डिग्री मूवमेंट होता है कॉन्ट्रैक्शन लार्वा रिट्रैक्टर मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन में, और दूसरा जो स्लोअर जो होता है 90 डिग्री रोटेशन जो होता है वो डिफरेंशियल ग्रोथ की वजह से होता है। ये दो, ये जो कंडीशन है 180 डिग्री जो टू स्टेज में जो होता है रोटेट होता है, ये दो चीज़, ये दो ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलता है, एक है हेलियोटियस और पैटिला। उसके बाद थर्ड कंडीशन है 180 degree rotation by differential growth process alone, example Vivipara. ये जो अंतर विकास प्रोसेस जो होता है द्वारा, ये मतलब होता है ना एक तरह से डिफरेंशियल ग्रोथ के द्वारा अगर 180 डिग्री प्रोसेस जो होता है, 180 डिग्री रोटेशन जो होता है अकेले इसमें अकेले होता है वाइवा पारा में ये देखने को मिलता है ये condition. Rotation by differential growth processes with anus coming to a position appropriate to adult state, example Aplysia. ये जो इस तरीके का किसमें देखने को मिलता है, इस तरीके का रोटेशन जो होता है एक तरह से कहाँ होता है तो एनस की, एनस और पोजीशन अप्रोप्रिएट जो होता है ना एक तरह का घुमाव देखने को मिलता है। कहाँ पे ये जो कंडीशन है ये बेसिकली ये डिफरेंशियल ग्रोथ प्रोसेस जो होता है एक तरह से एनस के एडल्ट स्टेज के उपयुक्त कंडीशन में आने के बाद ये देखने को मिलता है। इसका एग्जाम्पल जो होता है एपाल्सिया होता है। उसके बाद fifth, torsion no longer recognisable as a movement of visceropolium, the organ, the organ in post torsional position from their first appearance, example Adalaria. इसमें बोला जा रहा है कि इसमें जो होता है टॉर्शन जो होता है पहचानने के लिए योग्य होता है, जिसमें क्या होता है विसेरोपोलियम का मूवमेंट, ऑर्गन में उनके पहले से टॉर्शन के बाद की स्थिति, उपस्थिति, ये सब ये दिखाता है। एग्जाम्पल के लिए एडलारिया। उसके बाद आपको ये पांचों फिगर आपको ड्रॉ करना है एक एक करके, और नीचे लिख दीजिएगा 5 successive stage in the development of Gastropod to occurrence of torsion. ये मैं आपको कम्युनिटी में दे दूंगी। उसके बाद है इफेक्ट ऑफ टॉर्शन। टॉर्शन का क्या प्रभाव देखने को मिलता है। Torsion is a fundamental feature of gastropod and represent their greatest departure from the ancestral molluscal plan. Torsion जो होता है बहुत ही फंडामेंटल फीचर्स होता है गैस्ट्रोपोड ग्रुप का और ये रिप्रेजेंट करता है ग्रेटेस्ट डिपार्चर को एंसेस्ट्रल मोलस्कल प्लान से। Peculiarities of organ-, organization of gastropod due to torsion were first realized by Spengel. इसमें बोला जा रहा है कि एक तरह से मतलब है ना टॉर्शन के कारण जो ऑर्गेनाइजेशन की खासियत सबसे पहले स्पेंगल 1881 ने द्वारा महसूस की गई।
First, displacement of mantle cavity. Mantle cavity was primitively posterior in position, increase in length of ventral foot which primarily was very short tends to remove the mantle cavity. After torsion, the mantle cavity opens just behind the head and its associated parts are shifted forward. बोला जा रहा है कि इसमें सबसे पहला क्या कंडीशन देखने, सबसे पहला क्या महसूस किया गया, तो मेंटल कैविटी का एक तरह से डिस्प्लेसमेंट। इसमें होता क्या है, तो मेंटल कैविटी आदिम स्थिति में पीछे की ओर था, लेकिन वेंट्रल फुट की लंबाई में वृद्धि हो जाता है जो पहले बहुत ही छोटा होता था। मेंटल कैविटी और पॉलियम पैलियल कॉम्प्लेक्स क्या होता है कि सिर को दूर करने की प्रवृत्ति रखता है इसमें। और मरोड़ के बाद मतलब टॉर्शन के बाद मेंटल कैविटी सिर के पी-, ठीक पीछे खुल जाता है और इससे जुड़े हिस्सा आगे की ओर शिफ्ट हो जाता है। उसके बाद है looping of alimentary canal. Alimentary canal का लूपिंग होना, मतलब इसमें क्या होगा, तो digestive tract which was originally straight from mouth to anus is thrown into a loop. क्या होता है इसमें, इसमें क्या होता है, तो digestive tract which is originally straight from mouth to anus is thrown into a loop. इसमें क्या होता है, डाइजेस्टिव ट्रैक जो होता है वो क्या होता है, स्ट्रेट होता है, माउथ से एनस तक स्ट्रेट होता है, लेकिन क्या होता है, टॉर्शन की वजह से इसको फेंक दिया जाता है, एक तरह से एक फांस में फेंक दिया जाता है। उसके बाद है दूसरा इफेक्ट क्या, तीसरा इफेक्ट देखने को क्या मिलता है, endogastric, endogastric coil, coil of visceral sac and the shell which primitively was dorsal or exogastric becomes ventral or endogastric after torsion. इसमें बोला जा रहा है कि विसरल सैक का जो कॉइल जो होता है और खोल जो होता है वो पहले डोर्सल मतलब डोर्सल था, मतलब एक्सोगैस्ट्रिक था। टॉर्शन के बाद जो होता है ये क्या होता है, एक तरह से वेंट्रल हो जाता है या फिर इंडोगैस्ट्रिक हो जाता है। उसके बाद ये फिगर ड्रॉ कर दीजिएगा कि कैसे इफेक्ट डालता है बॉडी पे। ये फिग-, ये फिगर आप ड्रॉ कर दीजिएगा। उसके बाद लिख दीजिएगा नीचे कि effect of torsion upon position of gill, digestive tract and the nervous system, बस इतना आप लिख दीजिएगा। उसके बाद है सिग्निफिकेंस ऑफ टॉर्शन, क्या क्या सिग्निफिकेंस है टॉर्शन का। तो according to Garstang, torsion first occurred as a larval mutation of advantage to the larva adapted to the pelagic life but the little direct use to the adult. क्या बोलते हैं, गैंग्स जो गार्स्टेंग जो होता है उसके अनुसार टॉर्शन सबसे पहले लार्वा उत्पर, उत्पर, मतलब उत्परिवर्तन के रूप में हुआ, लार्वा को पेलाजिक जीवन के लिए अनुकूलित किया गया, उसके बाद ये सीधा उपयोग नहीं हुआ। Before torsion the untwisted swimming larva factors because the posterior mantle cavity could receive the delicate head and velum only after foot was already inside. क्या होता है कि मरोड़ के पहले जो था बिना मुड़े तैरने वाला लार्वा अपने शिकारियों के लिए एक आसार सिक-, मतलब एक, एक आसान शिकार बन गया, क्योंकि पीछे की मेंटल कैविटी नाजुक सिर और वेलम को तभी प्राप्त कर सकती थी जब पैर पहले से ही अंदर था। मरोड़ के बाद मेंटल कैविटी पूर्वकाल होगी, मतलब पहले की तरफ हो गई, जिससे क्या होता है सब जो होता है एक तरह का स्मूथ हिस्सा जो है यानी सिर और वेलम पहले हट सकते थे और उसके बाद पैर। इस वजह से बहुत ही अच्छा मतलब होता है ना कि जो टॉर्शन का जो यूज हुआ, टॉर्शन का जो प्रोसेस हुआ, इससे एक तरह का गैस्ट्रोपोड को बहुत ही हेल्प मिला।